दिल्ली में 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक इंटरनेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जाएगा जी हंड्रेड की ओर से। जी हंड्रेड में Bihar की मुजफ्फरपुर की बेटी का चयन हुआ है। Renu Paswan इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए News4Nation से आखिर इनका चयन हुआ है। ये तीन किताब अब तक लिख चुके हैं और दिल्ली में जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जी हंड्रेड का होने वाला है, जिसमें सवा सौ से अधिक कंट्री की महिलाएं, ताकतवर महिलाएं शामिल होगी, इसमें क्या कुछ होगा, इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए Renu Paswan जी है। अच्छा रेणु जी, सबसे पहले ये कैरियर कैसे शुरुआत की?
जी।
आप तीन किताब लिखे हुए हैं, ये छोड़ दीजिए।
अम, ये एक्चुअली स्टोरी तो बहुत लंबी चौड़ी है। अ, बचपन से मेरा ख्वाब हमेशा से रहा है कि मैं कुछ बहुत बड़ा करूँ अपनी ज़िंदगी में। Though coming from a marginalised family, I have seen, मैंने देखा है कि किस तरीके से बच्चियों को बाल विवाह में चले जाना पड़ता है और फिर पढ़ाई छूट जाती है और आगे वो कुछ नहीं कर पाती हैं, ज़्यादातर हाउस वाइफ ही रह जाती हैं। बचपन में ही आज से 18 से 20 साल पहले मैं घर छोड़ के चली गई थी, यही सोच के कि मुझे आगे जाके पढ़ लिख के कुछ बनना है। और उस समय इंदिरा गांधी को मैं बहुत इंस्पायरिंग लेडी मानती थी और उनको देख के मेरे में वो जज्बा आता था कि मैं भी कुछ करूँगी। सरोजिनी नायडू के, के स्टोरी पढ़ के या मदर टेरेसा जो सोशल वर्क में इतना अच्छा कर रही थी उनका देख के, तो तीन चार जो लेडी थी मुझे बहुत पसंद थी और मैं उनको देख के ही यही डिसीज़न था कि मैं अपने यहाँ से मैं निकल गई कि मुझे पढ़ना है। पढ़ाई लिखाई करने के बाद मैं महाराष्ट्र गई, पुणे में रही दस साल, दस से पंद्रह साल। इन्फोसिस में मैंने दस साल तक नौकरी की, लेकिन वो नौकरी मुझे सही नहीं लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि मैं करने तो कुछ और निकली थी, लेकिन मैं मोनोटोनस जॉब में फंस गई हूँ नाइन टू सिक्स में। दो हज़ार अठारह से मैंने आ, कुछ ऐसी चीज़ें लोगों को बीच मैंने जाना चालू किया जहाँ पे मुझे लगा कि मैं कुछ और अच्छा कर सकती हूँ। उनसे इंस्पायर्ड होके टेडेक्स टॉक पे गई, जोश टॉक पे गई और जब उनको मैंने अपनी फैमिली की स्टोरी बताई, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि रेनू ये तो आप अपनी ज़िंदगी के लिए कर सकते हो। तभी मेरी शुरुआत हुई। 2018 में मैंने पहली पुस्तक लिफ्ट टू इंस्पायर लिखी। 2019 में the sustainable development and goals illustrated guide and अभी द न्यू न्यू यू दो हज़ार बाईस में मैंने जनवरी में पब्लिश हुई है हमारी। तो ये सारे बुक्स की वजह से
इस तीनों बुक्स को कहाँ तक पहचान मिली है रेणु जी?
इंटरनेशनल फोरम तक इसकी पहचान हुई है, क्योंकि अगर मुझे लगता है कि ये बुक्स के ज़रिए कुछ ना हुआ होता तो मैं शायद अभी जी समूह की में होती भी नहीं। द लिव टू इंस्पायर जो था वही बुक मैंने पे गई थी वुमेन इकोनॉमिक फोरम पे, और फिर वहाँ से मेरा सिलसिला एक इंटरनेशनल लेवल का चालू हुआ। और जब उन्होंने मुझे सुना, जब उन्होंने मेरा पूरी स्टोरी देखी है कि मैं कैसे Bihar से स्ट्रगल करके कुछ करना चाहती हूँ, उन्होंने डायरेक्ट दो तीन दिन के बाद ही मुझे ये असाइनमेंट दे दी कि आप रेनू Bihar का चेयरपर्सन बन जाओ और आप संभालो वुमेन से रिलेटेड।
मैं रेणु जी, जी हंड्रेड है क्या आखिर?
जी हंड्रेड एक फोरम है अ, पूरे वर्ल्ड से जितने भी महिलाएँ हैं जो कुछ करना चाहती हैं, महिलाओं के लिए ही, वुमेंस के लिए ही, 137 कंट्रीज़ अभी हमारे साथ जुड़े हैं जी हंड्रेड में, और वो सब अपने अपने रिस्पेक्टिव फील्ड में, एजुकेशन हो, हैंडलूम हो, क्राफ्ट हो, अ, जो जितने भी सेक्टर्स हैं हमारे, एजुकेशन हो, सब में महिलाओं को कैसे आगे लाना है।
कि जी हंड्रेड क्या है? हम्म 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 हम्म।
कहीं ना कहीं अ, क्या होता है कि अ, जो हाउस होल्ड वाली महिलाएं हैं वो रह जाती हैं घर में, डोमेस्टिक वायलेंस से गुजर रही हैं, उनको हैंड होल्डिंग, हैंड होल्डिंग हम लोगों का काम है कि हम गांव घर जगह पे जाके ऐसे लोग जो महिलाएं जो मान लीजिए करियर ब्रेक में है शादी के बाद, प्रेगनेंसी के बाद, और वो आना चाहती हैं, उनको एक हैंड होल्डिंग मिलता है हमारे साथ जुड़ के, हम उनको गाइड करते हैं और हम उनको आगे लाते हैं, क्योंकि वही चीज़ मैंने भी मेरे लिए किया था कहीं ना कहीं, और इसीलिए मैं आगे बढ़ी हूँ।
तो जी हंड्रेड उसको उभारने का काम।
एक दूसरे को जब हम प्रोत्साहन करते हैं तो वो एक अलग कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, और इसी के लिए आगे महिलाएं फिर आती हैं एक दूसरे का देख।
जी जी हंड्रेड का जो दिल्ली में प्रोग्राम है, कितने महिलाएं कहाँ कहाँ से शामिल होगी, क्या कुछ जानकारी?
जी जी जी। अ, महिलाएं whole of Europe, Italy, London, US से भी रहेंगे, न्यूयॉर्क, जिनेवा, पेरिस और मालदीव्स एंड ऑल, जितने भी फॉरेन के हमारे, तो 137, 135 टू 137 कंट्रीज 100% रहेंगे।
कितने टोटल कंट्रीज होंगे?
और हमारे इंडिया से Bihar की मैं रहूँगी और बाकी स्टेट्स के भी एक दो महिलाएं रहेंगे, जो हम लोग वहाँ पे अपने अपने कंट्रीज़ को, अपने अपने स्टेट को रिप्रेजेंट करेंगे और कंट्री लेवल पे रिप्रेजेंटेशंस होगा। सो यहाँ पे ज़्यादातर एजुकेशनिस्ट, फिलेंथ्रोपिस्ट, इकोनॉमिक्स्ट ऐसे वुमेन आएंगे। एक दूसरे से हमें मिलने का मौका मिलेगा, वो अपने एरिया में क्या कर रहे हैं, बेस्ट प्रैक्टिसेस हम शेयर करेंगे, हम अपने यहाँ पे उस चीज़ को लागू करने की कोशिश करेंगे। तो इस संदर्भ में ये सारा प्रोग्राम हमने दिसंबर में 27 से 31 दिसंबर तक रखा है।
शादी की बात आने के बाद आप नाराजगी हो गए थे पिता से, क्या कुछ हुआ था ऐसा?
जी। <laughs> वो एक्चुअली ऐसा हुआ था रिश्ता लेके, लेकिन मेरा हमेशा से वही था कि मैं पहले पढ़ लूँ, कुछ कर लूँ, उसके बाद मैं शादी करूँगी।
आ रहे थे।
दो फैमिली मेम्बर्स थोड़े नाराज़ हो गए थे, अभी भी कभी-कभी हो जाते हैं, बट now समझ गए हैं कि हाँ इसका मोटो कुछ और है, ये कुछ और करना चाहती है, तो अभी ठीक है। बट हाँ पहले थोड़ी दिक्कत बहुत थी, लेकिन फिर भी मैंने अपनी ज़िद कभी नहीं छोड़ी। और मैं, मैं अपने जो जो पैशन है उसके ज़रिए मैं जो हम मेरे जैसे और लड़कियां हैं ना, उनको मैं बस वो एक मैसेज हमेशा देती रहती हूँ कि जो सपना तुम लेके चली हो उस पर बस तुम, तुम खुद डटे रहो। अगर तुम हिल गई तो, तो बाकी लोग तुमको हिलाने के लिए और भी हैं कि तुमको वो वहाँ से वो सपना तुम्हारा पूरा ही नहीं होने देंगे, लेकिन तुम अगर डटी रहोगी तो फिर कोई नहीं कुछ कर सकता, लोग सपोर्ट करने आएंगे।
अच्छा, renu paswan अब यहाँ तक मुकाम हासिल कर चुकी है, अब देश दुनिया भी जान रहा है, तो अब क्या ऐसा लव का कुछ प्यार में ऐसी बात, अब शादी की बात?
नहीं नहीं नहीं, नो नो, मैं मैं एक्चुअली मेरा लाइफ Bihar के लिए डेडिकेटेड है। आप समझ रहे हो, ऑलमोस्ट बीस साल मैं Bihar से बाहर रही हूँ, अब बीच बीच में आती जाती रहती थी हमेशा, बट आप समझो कि मेरी लाइफ कैसी रही होगी। बाहर की लाइफ और यहाँ की लाइफ में ज़मीन आसमान का अंतर है, लेकिन फिर भी मैंने अपने सारे comfort zone, lavish lifestyle, luxury सब छोड़ के मैं Bihar में हूँ, क्योंकि मुझे Bihar में कुछ करना है। जब मैं दूसरे देश में रहती थी या फिर दूसरे जगह पे, वहाँ पे मैंने देखा है बिहारियों के साथ कैसा दुर्व्यवहार होता था, और मेरे साथ भी हुआ है, नो डाउट, हॉस्टल्स में इधर उधर बहुत हुआ है। मैं वो चीज़ कुछ बदलना चाहती हूँ कहीं ना कहीं।
अन्य देशों में रहने की कोई इजाज़त मिली होगी किसी के माध्यम से? किसी?
अ, नहीं, मतलब जो जिस तरीके से मैं जाती हूँ मे, मेरे अपने कामों से और दिस अपने दूसरे जो स्टेट्स हैं वहाँ पे, जैसे मैं महाराष्ट्र में रही, दिल्ली में रही, जयपुर में रही, हर जगह मैंने बिहारियों के साथ दुर्व्यवहार होते तो देखा ही देखा है। वो चीज़ हमेशा से रहता था कि अम, हमारे लेबर क्लास जो मज़दूर हैं उनके साथ कुछ तो बहुत गलत हो रहा है। गलती दोनों की है, क्योंकि वो उन्होंने अपने ज़िंदगी को उस तरीके से नहीं ढाला, लोग भी उनको वैसा ही देखते हैं। मेरा फ्यूचर प्लानिंग वही है कि अभी अपने आप को Bihar में थोड़ा ऐसे अच्छे मुकाम तक लेके जाऊं खुद अकेले।
हम्म।
मैं मैं किसी पार्टी से सपोर्ट नहीं मांग रही हूँ, मैं अपने बलबूते पे सब कुछ कर रही हूँ। हो सकता है फ्यूचर में आने वाले समय में मैं कुछ अच्छा कर पाऊँ और अपने करियर को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने समाज को, अपने देश को, Bihar को आगे बढ़ाऊंगी। और इंटरनेशनल लेवल पे तो मैं अभी वहाँ पे हर चीज़ों को बताती हूँ।
से Bihar
हमारे जो गौरवशाली इतिहास रहा है, हमेशा मैं इस चीज़ का जिक्र करती हूँ और वही गौरव अपने Bihar के गौरवशाली इतिहास को।
Bihar या देश के इतिहास का, Bihar के इतिहास का अन्य देशों में जिक्र किया है।
और जी हंड्रेड परसेंट वो मैं, मैं क्योंकि यही मेरा हमेशा से जोश रहता है मेरे अंदर कि Bihar को कुछ तरीके से अलग दिखाया जाता है, लेकिन वो सच्चे नहीं है। मैं हमेशा से इतिहास के पन्नों को खोल के उनके सामने रखती हूँ कि इतिहास में अगर आप देखेंगे तो Bihar के अलावा कुछ और नहीं दिखेगा, सिर्फ Bihar दिखता है इतिहास में। तो इस चीज़ को मैं हमेशा उनके सामने प्रस्तुत कर अ, जी अभी हम लोग तीन लोग ही बचे हैं।
कितने परिवार में सदस्य हैं आपके?
अ, मम्मी नहीं रही और एक भाई नहीं रहा, एक छोटा भाई है, पापा है, मैं हूँ और एक मेरी छोटी सिस्टर है जो patna में है। तो
तो अब कैसा लग रहा है अब इतनी बड़ी मुकाम हासिल होने के बाद?
<laughs> अच्छी फीलिंग है क्योंकि लोगों का सपोर्ट बहुत मिला है, thank God, ये बहुत अच्छी बात है। कास्टिज्म जो मुझे बचपन में झेलना पड़ता था, अभी इतना मैं नहीं बोलूँगी कि ज़्यादा लेवल पे है, थोड़ा बहुत है जो मैं बहुत अच्छे तरीके से हैंडल कर लेती हूँ, क्योंकि अब अ, मतलब अब मेरे में उतना सेंस आ गया है कि किस तरीके से अ, सामने जवाब देना है, कैसे उनको दिखाना है। और मेरा मैं किसी से निगेटिव थॉट नहीं रखती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे काम से ना जो मेरे दुश्मन है या जो मेरे ना चाहने वाले ना, वो भी मेरे साथ जुड़ जाते हैं कहीं ना कहीं। तो ऐसा जज्बा मैंने रखा है और यही सोच लेके काम कर रही हूँ और आगे भी करती रहूँगी। बस जो भी सुन रहे हैं इस चीज़ को, मैं बस उनको यही बोलना चाहूँगी कि अपना हौसला कभी ना खोएं, अपने जो लक्ष्य पे बढ़ते रहें, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और अगर आप Bihar के हैं तो बस अपने Bihar के लिए लग जाइए, क्योंकि Bihar को सुधारने की बहुत ज़रूरत है। नहीं तो हमारे आने वाले जनरेशन्स हमसे बहुत नाराज़ रहेंगे, क्योंकि अगर हमने कुछ नहीं किया अभी तो। धन्यवाद।
कहते हैं कि कड़ी दृष्टि, दूर दृष्टि, कड़ी मेहनत और पक्का इरादा हो तो आदमी बहुत कुछ कर सकता है। ऐसा ही इतिहास है मुजफ्फरपुर की बेटी, हालांकि दलित समाज से आते हैं, लेकिन आज उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर मुजफ्फरपुर ही नहीं Bihar को रिप्रेजेंट करने का काम किया। और जी हंड्रेड के कार्यक्रम में जहां एक सौ सैंतीस देश की महिलाएं इकट्ठा होगी दिल्ली में इकतीस, अट्ठाईस दिसंबर से इकतीस दिसंबर के इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में, उसमें मुजफ्फरपुर की बेटी शामिल होगी, जो renu paswan हमारे साथ बातचीत कर रही थी। News4Nation के लिए मुजफ्फरपुर से अरविंद अकेला।